नमस्कार, News24 के खास कार्यक्रम Aamne Samne में आपका स्वागत है। मेरे साथ आज हैं कश्मीर के नेता डॉक्टर Farooq Abdullah साहब। डॉक्टर साहब, आपका बहुत स्वागत, आपको बहुत बधाई। आप पार्लियामेंट में फिर से वापस आ गए, आपकी आवाजें बुलंद हो रही हैं।
<laughs> शुक्रिया।
<laughs> अच्छा, ये बताइए कि कश्मीर में क्या हो रहा है? एक तरफ एनआईए जो है उसने अलगाववादियों को के खिलाफ बिल्कुल जैसे मुहिम छोड़ दी के, हाँ, उनके अकाउंट्स खंगाले जा रहे हैं, धरपकड़ हो रही है, गिरफ्तारी हो रही है, और दूसरी तरफ आप कहते हैं कि सरकारी फंडिंग की भी जांच होनी चाहिए। ये क्या?
देखिए, ये आज ही नहीं है। मेरे वक्त में भी 2002 में आईबी ने अपनी इन्वेस्टिगेशन जो में पता लगा उन्हें कि लंदन से पैसा आ रहा है। वहाँ डॉक्टर अयूब ठाकुर थे, वो पैसा भेज रहे थे और यहाँ पे एक मुजम्मिल बजाज थे जो वो पैसा रिसीव करता था, उसके बाद वो गिलानी साहब तक पहुँचाता था श्रीनगर में। ये जब पता लगा तो इस पर मिलिट्री की सपोर्ट हमें लेनी पड़ी जनरल मुखर्जी से, आईबी और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से सपोर्ट लेनी पड़ी, फाइनेंस मिनिस्ट्री से सपोर्ट लेनी पड़ी और उस वक्त ये सब करके गिलानी साहब को गिरफ़्तार किया गया और इस बात पे किया गया कि ये मनी लॉन्ड्रिंग हो रही है, पैसा आ रहा है और दो साल की कैद हो गई, रांची में रखा गया। मुफ्ती साहब जो ही आए उन्होंने फ़ौरन इनको रिलीज़ किया और जो भी इन्वेस्टिगेशन थी वो ख़त्म हो गई। तो वो तो उस वक्त का दौर था। अब क्योंकि मोदी जी ने ये देखा है कि साहब वहाँ जो ये सब कुछ हो रहा है इसके लिए ये पैसा बाहर से आ रहा है और उसमें इन्हीं के दो आदमी थे, बेटा कराटे और दूसरे साहब, जिन्होंने ये डिक्लेयर किया साहब पैसा आ रहा है और इस्तेमाल किया जा रहा है और ये पैसा गिलानी साहब के पास जाता है।
जी। जी।
तो अब हालत ये है, इनको गिरफ़्तार किया है, इन्वेस्टिगेशन चल रही है और मैं समझता हूँ दूसरे लीडरों को भी गिरफ़्तार करें।
तो ये तो अच्छी बात है ना, बहुत अच्छी बात है।
बहुत अच्छी बात है, क्योंकि देखिए ना, न सिर्फ हम रियासत में बल्कि वतन में भी लोग देखना चाहते हैं ये पैसा कहाँ से आया और कैसे आया और कैसा इस्तेमाल हो रहा है।
एग्जैक्टली जी।
दूसरी बात, मगर सेंट्रल फंडिंग भी थी, ये भी आप देखिए।
लेकिन फिर आप ये क्यों कहते हैं?
अगर आप वो किताब पढ़ें दुल्लत साहब की, जो रॉ के चीफ थे, उसमें उन्होंने साफ लिखा है कि साहब हाँ, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से भी हम इनको फंडिंग करते थे। तो मैं ये कहता हूँ उसको भी देखिए, जहाँ आप वो फंडिंग देख रहे हैं, ये फंडिंग क्यों कर रहे थे?
हम्म, हम्म। तो क्या आप भी इतने साल वहां पे मुख्यमंत्री रहे, क्या आपके दौरान भी केंद्र सरकार ने Hurriyat को या अलगाववादियों को फंडिंग की?
उस वक्त मुझे मालूम नहीं था, ये तो टोटली सीक्रेटली आईबी से हो रहा था, जिसमें स्टेट गवर्नमेंट को कभी कॉन्फिडेंस में नहीं लिया गया।
लेकिन आज के दौर में जब जब उनको धरा पकड़ा जा रहा है, जब उनकी पोल खोली जा रही है, तो दुल्लत साहब की किताब निकले तो दो साल हो चुका, तीन साल हो चुका।
ये तो जब किताब निकली उनकी तो हमें मालूम लगा कि ये हो रहा। हाँ
तो मैं तो ये कह रही हूँ कि आज एट द प्रेजेंट जब जुलाई में Hurriyat के नेताओं की या अलगाववादियों की जब बात शुरू हुई है, उनकी गिरफ्तारी शुरू हो रही है, तब डॉक्टर Farooq Abdullah क्यों इस बात को उठा रहे हैं? देश ये समझना चाह रहा है।
साहब, मुझे ये बताइए साहब, देश से मैं ये पूछना चाहता हूँ कि जब हमारे वक्त में उनको ये किया था तब देश ने पूछा हमसे?
तो क्या आज की सरकार भी फंडिंग करती है वो अलगाववादियों की?
यह मैं नहीं जानता, इसके बारे में मुझे कुछ भी मालूमात नहीं।
आपका ये बयान था कि Hurriyat के नेताओं को इतना इतना जो तगड़ा बनाया गया वो तो केंद्र सरकार की ही फंडिंग से बना।
मेहरबानी थी। हाँ,
आपका ही ये भी बयान है कि अगर महबूबा की सरकार बनी है तो उसके पीछे भी Hurriyat का सपोर्ट रहा।
अगर आप मुझे देखिए आज आज कहाँ पे है सबसे ज़्यादा ये जो ये एक्टिविटी है, कहाँ है? साउथ कश्मीर में है, वही बेस्टियन थी इनकी। क्यों हो रहा है वहाँ पे ये? क्योंकि इन्होंने वादा किया था लोगों से जब वोट लिए थे कि हम बीजेपी के साथ हाथ नहीं मिलाएंगे, इनको बाहर रखेंगे। आज वो लोग इन पर भरोसा नहीं करते और इसीलिए ये एक मुहिम जो शुरू हुई है वो उस चीज़ के ख़िलाफ़ भी है।
आपको क्या लगता है कि महबूबा की सरकार कब तक रहेगी?
जब तक मोदी साहब चाहेंगे।
तो क्या आपको लगता है कि अब केंद्र और महबूबा एकदम साथ में आ चुके हैं, अब महबूबा के पास कोई रास्ता नहीं है?
कोई रास्ता नहीं, उसके पास कोई रास्ता नहीं।
अच्छा,
यहाँ तक कि ये भी आप देखिए, जब इनको यहाँ दिल्ली ला रहे थे तो लोकल पुलिस को ये कहा गया था कि इनको जहाज़ में चढ़ने नहीं दीजिए। वो किसके ऑर्डर थे, इसको भी देखिए।
उमर की भी सरकार रही है और कहा यह भी जा रहा है कि एनआईए शायद उस सरकार की भी के समय की भी फंडिंग की की जांच करेगी। क्या लगता है आपको?
या आप मुझसे नहीं पूछ सकते या आप उमर से पूछिए, क्योंकि वो उसकी सरकार थी, मैं नहीं जानता।
पर सरकारें वहां पर तो हेल्प करती रही है ना Hurriyat की या अलगाववादी नेताओं की, चाहे वो किसी की भी सरकार हो।
जी नहीं, जी नहीं, बिल्कुल नहीं, मेरी मेरी भी सरकार थी, बिल्कुल नहीं।
आपने बिल्कुल नहीं हेल्प किया?
किस लिए करते? क्या हम अपनी टांगें काटते? वो तो बेवकूफ़ होगा जो ऐसी बात करेगा।
कहीं ना कहीं तो एक तरीके से महबूबा और बीजेपी का साथ आना तो कुछ तो ठीक हुआ कि एटलीस्ट Hurriyat के या अलगाववादियों पर या मिलिटेंट्स पर प्रेशर है, उनके उनकी धरपकड़ हो रही है, उनकी गिरफ्तारी हो रही है।
हमारे वक्त में भी प्रेशर था, ये नहीं था कि आज ही प्रेशर है। ये मत कहिए कि यूपीए के वक्त में प्रेशर नहीं था, उस वक्त भी हमने गिलानी साहब को रांची पहुंचाया था, ये मत कहिए नहीं था, प्रेशर ऑलवेज था।
आज अल्लाह का शुक्र है, आज ये सारे जो हैं ज़ोर से इस पर अमल हो रहा है।
तो ये तो अच्छी बात है।
कौन कहता नहीं? मैंने कभी नहीं कहा ये अच्छी बात नहीं।
लेकिन जब अगर सरकार की फंडिंग की जांच की आप बात करते हैं तो लोग सोचते हैं ना कि डॉक्टर साहब क्या कह रहे हैं। एक तरफ तो कहते हैं कि ठीक है, अगर एनआईए, आपका ही एक स्टेटमेंट था कि एनआईए सरकार की फंडिंग की भी जांच करे,
क्यों नहीं? आखिरकार अगर इन्होंने पैसा दिया उनको, किस लिए दिया? मेरा आरोप है इन पे, इन्होंने हमें हराने के लिए उनको पैसा हर वक्त दिया, नेशनल कॉन्फ्रेंस को कमज़ोर करने के लिए उन्हें पैसा दिया। जवाब देंगे।
इस सरकार ने भी दिया।
मैं नहीं जानता इस सरकार के बारे में, कुछ भी नहीं जानता, कुछ भी नहीं।
लेकिन अगर इंस्टीट्यूशंस या ऑर्गेनाइजेशंस अगर काम करती हैं तो सरकार की मर्जी के खिलाफ थोड़ी कर सकती हैं। अगर आईबी किसी को फंड करेगी तो सरकार की मर्जी से ही करेगी।
मैंने कब कहा कि सरकार की मर्जी के बगैर करेगी? यहाँ तो चू नहीं हो सकता सरकार के बगैर, नहीं तो क्या इनको गिरफ्तार करते हैं अगर सरकार साथ नहीं होती?
आपके समय में किस सरकार ने फंडिंग करवाई थी आपको हरवाने के लिए?
मैं नहीं जानता। देखिए, मैंने आपसे कहा इन्वेस्टिगेट कीजिए, तो इन्वेस्टिगेशन में सब निकल आएगा, दूध का दूध और पानी का पानी निकल आएगा। करिए, क्या जाता है? जहां आप ये कर रहे हैं वहां ये भी कर लीजिए, मगर जल्दी कीजिए। तो जितना आप डिले करेंगे उतना लोगों में शक पैदा होगा कि ये सिर्फ इनको दबाने के लिए किया जा रहा है। जितनी जल्दी ये केस कोर्ट में पहुंचे और सारा दूध का दूध और पानी का पानी साफ हो, उतना ही लोगों में भरोसा पैदा होगा।
Hurriyat अब बिल्कुल डिफंक्ट हो चुका है, उसके सारे काले कारनामे सामने आ रहे हैं उसके लीडर्स के। महबूबा चूंकि बीजेपी के साथ रही हैं तो उनकी भी क्रेडिबिलिटी लोएस्ट स्टेप पे है। तो हो सकता है कि एनडीए मतलब ये सरकार, मोदी सरकार और एनसी नेशनल कॉन्फ्रेंस एक साथ आ जाए। इस थ्योरी पे आपको क्या लगता है?
ये थ्योरी अच्छी है, मगर क्या ये होगी मैं नहीं जानता। ये थ्योरी है, इसका फैसला जमात करेगी, पार्टी करेगी, Farooq Abdullah नहीं कर सकता।
लेकिन अगर ऐसा कोई प्रस्ताव आता है तो, लेकिन आपकी पार्टी ओपन हो सकती है।
हर चीज़ को देखना पड़ेगा। पहले मैं आपको ये बताऊं, इस पार्टी को ये बात साफ करनी पड़ेगी कि ये कम्युनल पार्टी नहीं है, ये मुसलमानों और दूसरे माइनॉरिटीज़ के ख़िलाफ़ नहीं है।
जब तक मुसलमान में ये ये बैठेगा नहीं कि हमारे खिलाफ नहीं है, हमारे इस्लाम के ख़िलाफ़ नहीं है, हाँ तब तक मुझे बहुत शक है कि जम्मू कश्मीर के अवाम इसको कबूल करेंगे।
जिसको बीजेपी को आप कह रहे हैं, हाँ,
मैं ईमानन आपसे कहता हूँ, मुझे कोई छुपाने की ज़रूरत नहीं है। This party will have to show that it stands on Gandhi's principles, not on Godse's principles. That it stands for every individual, whatever his religion, whatever his color, whatever his language, whatever his area, that it will do justice to all. Kashmir का मुसलमान एक्सेप्ट नहीं करेगा। मैं माफ़ी चाहता हूँ,
तो कश्मीर में कश्मीर में प्रेसिडेंट रूल लगा देना चाहिए, आपको लगता है बेटर होगा हालात देखते हुए?
ये मैं नहीं जानता।
आपके जैसा नेशनलिस्ट लीडर ये क्यों नहीं डिमांड कर रहा है कि कश्मीर में प्रेसिडेंट रूल होना चाहिए?
देखिए, मैं आपको ये बताऊं, कई चीज़ें कई चीज़ें ऐसी हैं जो पब्लिकली नहीं कहा जाता। सियासत एक ऐसी चीज़ है जिसमें कई चीज़ें बहुत अलग रखनी चाहिए और बहुत खामोशी से काम होना चाहिए। Run silent, run deep.
तो आपकी इमेज खराब नहीं हो रही कि डॉक्टर Farooq Abdullah ये डिमांड नहीं कर रहे हैं कि कश्मीर में ये हालात है और वहां पर प्रेसिडेंट रूल लगाओ?
मेरी बहन मुझे ये बता, Farooq Abdullah कब बदनाम नहीं था? जब देखो Farooq Abdullah बदनाम है, उसी ने तो फारूक को मशहूर कर दिया। अल्लाह का शुक्र है कोई मेरा नाम तो ले लेता है लब पे, ये तो बहुत बड़ी बात है। इसलिए ये कहना कि मैं ये करूँगा, ऐसा कहूँगा, वो मैं अपने वक्त पे ज़रूर इन चीज़ों को प्रधान, मैं situation को देखकर
But situation of Kashmir demands, okay, Kashmir की सिचुएशन, उसके हालात ये डिमांड करते हैं
देखिए, there is no doubt about it, there is no government, there is no doubt about it, there is total unrest, there is no development, there is only talk, only talk.
कि वहां पर
यहाँ पत्थर लगा दिया, वहाँ पत्थर लगा दिया, ये कर दिया। ग्राउंड रियलिटी इतनी बुरी है मैं बयान नहीं कर सकता। उसको ठीक करने के लिए हम सबका ये फ़र्ज़ है, आपका भी है, हम लोगों का भी फ़र्ज़ है कि उस स्थिति को ठीक करने के लिए हमें वो रास्ते इस्तेमाल करने पड़ेंगे जिससे से वहाँ की स्थिति जो है वो बेहतर हो और लोग अमन और चैन से ज़िंदा रह सकें।
वो एक रास्ता प्रेसिडेंट रूल का हो सकता है।
हो सकता है, क्यों नहीं हो सकता, वो भी हो सकता है।
डॉक्टर Farooq Abdullah ये क्यों कहते हैं कि थर्ड पार्टी इंटरवेंशन होना चाहिए कश्मीर में?
अरे वाह, मैंने कहा बातचीत करनी है तो हिंदुस्तान और पाकिस्तान ने करनी है। हर जगह इनका ये अग्रीमेंट है कि हिंदुस्तान पाकिस्तान बात करेगा, तीसरी पार्टी का सवाल नहीं है। हमारा सवाल ये है कि जब सलाउद्दीन साहब को अमेरिका ने टेररिस्ट करार दिया, वो भी हिंदुस्तान के कहने पे करार दिया। अगर हिंदुस्तान के कहने पे उसको टेररिस्ट करार दिया, वो फैसिलिटी हमने एक्सेप्ट कर ली और तालियां बजाई सारी देश ने कि क्या हा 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 क्या तमाशा हो गया, तो क्यों नहीं हम उसी अमेरिका को कहते हैं इनको ज़रा मेज़ की तरफ लाइए। हम थोड़ा कहते हैं कि मेज़ पे वो बैठेगा या चीन बैठेगा मेज़ पे।
तो आपको नहीं लगता कि अगर अमेरिका घुसेगा तो साथ में चीन को भी पाकिस्तान घुसा सकता है? तो क्या हम वहां पे और करेंगे क्या?
चीन तो है ही पाकिस्तान के साथ, कौन सी आप नई बात कह रही हैं? चीन तो उनका दोस्त है।
तो तो इस इसका मतलब क्या कि आपकी क्या थियरी है कि चीन और चाइना और अमेरिका दोनों कश्मीर में आ जाएं?
आप यहां युद्ध कर लेंगे तो वहां से पाकिस्तान शुरू हो जाएगा। चीन तो है ही, हमारा हिस्सा तो उनके पास है, सड़क हमारी तरफ से जा रही है उनके उस सी पोर्ट पे, तो कहाँ चीन बाहर है? हमारी सरहद पे चीन है, लद्दाख की सरहद पे चीन नहीं है। क्या कह रही हैं आप? अमेरिका तो बहुत तब भी दूर है, ये तो बहुत करीब है।
नहीं तो लेकिन करीब होना एक बात है और उनको इनवाइट करा लेना कि आइए मेरे घर में आइए और साथ में,
अरे अरे मैं कहाँ कह रहा हूँ घर में आइए, मैं तो कह रहा हूँ दोनों ने बात करनी है। आप बात नहीं करना चाहते हो, ये आपकी मर्जी है। हमारे यहाँ मौतें बंद नहीं होंगी, हमारे यहाँ बम फटने बंद नहीं होंगे, हमारे यहाँ बेगुनाह मरना बंद नहीं होगा जब तक कि हम उस मुल्क के साथ बातचीत का रास्ता नहीं खोलेंगे। आप दिल्ली में नहीं मरते हैं, मगर हमारे बॉर्डर पे देखिए हमारे बच्चे कैसे मर रहे हैं, हमारी औरतें कैसे मर रही हैं,
हमारे फौजी मर रहे हैं, दिल्ली में नहीं मरते पर पूरे देश भर के बच्चे मर रहे हैं, हमारे फौजी मर रहे हैं।
देखिए है ना। मगर फिर जब आप देखती हैं कि वो मर रहे हैं, क्या वक्त नहीं आया है इस मौत को रोकने का?
लेकिन मोदी सरकार ने बिल्कुल पहल की, मोदी जी खुद पाकिस्तान गए, उन्होंने खुद उनको कहा कि हम बातचीत करते हैं, बातचीत से हल हो सकता है, लेकिन हुआ नहीं ना।
वो तो फिर मनमोहन सिंह जी ने भी की थी, मगर कोशिश छोड़ तो नहीं सकते, दरवाज़ा बंद तो नहीं कर सकते, दरवाज़ा तो खुला रखना पड़ेगा, आज नहीं तो कल।
पर आज की लेकिन कश्मीर पर आज जो मोदी सरकार की जो पॉलिसी है कि एक तरफ अलगाववादियों पर दबाव है, दूसरी तरफ जो जो मिलिटेंट्स हैं उनको पकड़ा जा रहा है, उनको मारा जा रहा है, और उसके बाद एक तरफ जब सफाई होगी उसके बाद बातचीत का रास्ता शुरू होगा।
ये कब होगा? जब आप और मैं जिंदा होंगे या मर गए होंगे? कितने और सेंचुरीज आप इंतज़ार करेंगे? आपके ही महकमे ने कहा हमारे पास दस दिन का एम्यूनेशन है सिर्फ लड़ाई का, वो पाकिस्तान पे इस्तेमाल करोगे या चीन पे इस्तेमाल करोगे? कहाँ हैं हम? आज भी हम गरीब हैं, आज भी हमारे लोग सड़कों पे भीख मांग रहे हैं, आज भी हमारे किसानों की हालत देखिए क्या है।
क्या इसको ठीक करना है या हमने युद्धों की बात करनी है? हमने पहले अगर गरीबी हटानी है तो गरीबी हटाने के लिए हमने हर कोई वो रास्ता इस्तेमाल करना है जिसमें हमारे दुश्मन कम हों और हमारे दोस्त ज़्यादा हों, तब वो भारत बनेगा जो महात्मा गांधी का ख्वाब था।
अच्छा डॉक्टर साहब, एक बात बताइए कि अगर ऐसी बात होती है कि मोदी सरकार को लगे कि डॉक्टर Farooq Abdullah वहाँ के लिए बेहतर चीफ मिनिस्टर हो सकते हैं, तो क्या आप एनडीए के साथ हाथ जोड़ेंगे, उनके साथ ज्वाइन करेंगे?
देखिए, मैं एक सुनिए सुनिए, मैं एक पार्टी का फर्द हूँ।
क्योंकि ये कश्मीर की बात है।
जब भी कहीं ऐसी चीज़ आएगी मैं ये मामला पार्टी के पास ले जाऊंगा। मैं कोई डिक्टेटर नहीं हूं।
आइडियोलॉजिकली आपको लगता है कि Kashmir में अभी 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 सॉफ्ट हैंड की जरूरत है, वो शायद डॉक्टर Farooq Abdullah का सॉफ्ट हैंड हो सकता है।
देखिए, it's not a question of ideology और आइडियोलॉजिकल। देखिए, मैं ये कह नहीं सकता, मैं भी प्रिजनर ऑफ पार्टी हूं, मुझे भी पार्टी के साथ सलाह मशवरा करना पड़ेगा, उसके बगैर नहीं हो सकता।
अच्छा डॉक्टर साहब, ये बताइए कि अभी तक तो लोगों को लग रहा था कि मोदी सरकार या मोदी जी या बीजेपी कांग्रेस मुक्त भारत की बात कर रही थी, अभी सडनली ये लगने लगा है कि विपक्ष मुक्त भारत लग रहा है, ऑपोजिशन कहीं पे है ही नहीं। नीतीश जी भी जिनको आप लोग चेहरा बनाने वाले थे महागठबंधन का, वो जो लीडर ही चला गया।
<laughs> देखिए, ये कभी मत समझिए कि सिर्फ चढ़ाव चढ़ाव ही है, इनका भी फॉल आएगा, वक्त पे आएगा।
लेकिन उमर जी की अगर ट्वीट उत्तर प्रदेश के इलेक्शन के बाद की बात करें, आपके पार्टी के चीफ मिनिस्टर रहे हैं आप, कि 2019 की तो बात ही मत कीजिए, अब 2024 की बात कीजिए, तो उसको आप भी सही ठहराते हैं?
देखिए, मैं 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 सुनिए सुनिए सुनिए, मैं उसका बाप ज़रूर हूँ, मगर मैं उसके इस बात में कुछ नहीं कहूँगा। ये सवाल आपको उनसे कहना चाहिए कि उनने ट्वीट किया, ठीक है, मगर उसने उसने मगर उससे पूछिए ना, आप उसके बाप से क्यों पूछ रहे हैं?
लेकिन वो आपके पार्टी के नेता हैं, आपके पार्टी के नेता और आपके पार्टी के प्रेसिडेंट अगर का ये ट्वीट हो, मैं तो डॉक्टर Farooq Abdullah से पूछ रही हूँ।
मैं ये कह रहा हूं कि अल्लाह करे कि ये जो विपक्ष है ये कुछ इकट्ठा हो सके। मुद्दे बहुत हैं इनके पास। 2019 अभी है, थोड़ा सा वक्त है, वक्फा है।
तो नीतीश जी का एनडीए के साथ जाने को आप कैसे देखते हैं?
नीतीश जी एक ईमानदार आदमी हैं। उन्होंने, मैं समझता हूँ, पहले ज़रूर प्रधानमंत्री से बात की होगी और तभी उन्होंने ये कदम उठाया है। उन्हें बहुमत मिली है बीजेपी के साथ, इन्होंने पहले बीजेपी को ज़बरदस्त उखाड़ा वहाँ से, ये भी आप भूल नहीं सकते इलेक्शन में।
विपक्ष की पूरी भूमिका को देश की राजनीति में डॉक्टर Farooq Abdullah कैसे देख रहे हैं?
It's a setback, it's it's a setback for that unity of the opposition, it's a setback to that opposition.
एक के बाद एक के,
सही बात तो ये है।
तो आपको लगता है कि ऑपोजिशन इस, इस सेटबैक के बाद फिर से खड़ा हो पाएगा, फिर से एकजुट हो पाएगा, कोई एक चेहरा सामने आएगा?
इसमें गालिब का, इसमें इकबाल का एक शेर है, यहाँ गिरे वहाँ निकले, वहाँ गिरे वहाँ निकले। कोई चीज़ परमानेंट नहीं है, इसलिए Politics में it is interest that matters.
हाँ, लेकिन 2019 बहुत करीब है, परमानेंट कोई चीज नहीं है, लेकिन 2019 तो परमानेंट है, इलेक्शन सामने है।
हाँ तो देखेंगे, तब तक देखते जाइए क्या होगा, क्या पता भगवान क्या करेगा। उसने बहुत से तमाशे दिखाए हैं, क्या तमाशा दिखाएगा क्या पता।
क्या आप उस रोल को बढ़ाएँगे जिसमें ऑपोजिशन की यूनिटी को एक साथ किया जाए?
देखिए, हिंदुस्तान के लिए, भारत के लिए एक साउंड अपोजिशन बहुत ज़रूरी है, नहीं तो हुकूमत ऐसे वन साइडेड हो जाएगी, डिक्टेटोरियल हो जाएगी जब तक अपोजिशन नहीं होगी।
क्या आप, आप बड़े सीजन्ड हैं,
अपोजिशन होनी चाहिए, मजबूत अपोजिशन होनी चाहिए जो इनके गलत कदमों को रुका सके, उसी के लिए अपोजिशन होती है।
लेकिन क्या बिल्कुल सही आपने कहा, लेकिन उसमें आज की ऑपोजिशन में चाहे वो कांग्रेस हो और कांग्रेस के लीडर्स हों या और जो भी पार्टी है, कम्युनिस्ट पार्टी है या आरजेडी, आप किसी भी लीडर में ऐसी छवि देखते हैं जो कि मोदी जी की छवि के सामने खड़ा हो सके?
ये समझना कि मोदी जी हैं बस, उसके बाहर कुछ नहीं है, इस गलतफहमी में मत रहिए। देश रहेगा, देश आगे बढ़ेगा, वो मैं हूं या मोदी हैं या आप हैं, देश ऐसे आदमी को पैदा करेगा।
हम्म। आपको लगता है कि कांग्रेस के लीडरशिप में अभी वो काबिलियत है कि वो ऑपोजिशन को इकट्ठा कर सके?
वक्त दिखाएगा। कांग्रेस कोई छोटी जमात तो नहीं है, हर गांव में कांग्रेस ही है। किसी को धक्का लगा होगा वो पीछे रह गया, और ऐसी बात नहीं है कि ये मर गई है, ये जमात उभरेगी,
राहुल गांधी क्या उस रोल को पूरा कर सकते हैं?
क्यों नहीं। हुजूर इसके बाप के बारे में कहूँगा, जब लाया तो कहा ये पायलट है, ये क्या जानता है सियासत, मगर चेंज तो लाया। पहली चेंज जो हिंदुस्तान में आई, जो ओपननेस आई, जिसको बाद में हमारे नरसिम्हा राव ने आगे लिया, वो पहले राजीव गांधी ने शुरू किया था।
तो ये नहीं है कि किसी में ये हो, उसको फिर भगवान वो कुव्वत देता है, वो अंडरस्टैंडिंग देता है।
लेकिन राहुल गांधी पिछले बहुत सालों से राजनीति में है, ऐसा तो है नहीं कि अभी आए हैं, 2004 से एक्टिव है। तो
होगा इंशाअल्लाह होगा, मुझे पूरी उम्मीद है।
लेकिन किसकी लीडरशिप में ऑपोजिशन के साथ खड़े होंगे डॉक्टर Farooq Abdullah, मैं तो ये पूछ रही हूँ।
मैं तो एक स्ट्रांग अपोजिशन के साथ खड़ा हो जाऊंगा जो भारत को उस तरफ चला सके जो भारत का असली रास्ता था।
डॉक्टर Farooq Abdullah तो खड़े हो सकते हैं, क्या नेशनल कॉन्फ्रेंस खड़ी होगी साथ में या नेशनल कॉन्फ्रेंस एनडीए की? कभी आप एनडीए के पार्ट रहे हैं इसलिए मैं ये पूछ रही हूँ।
Never in Kashmir, let's make it straight, we never joined them in Kashmir, we kept them out.
NDA जो है वो स्ट्रांग हर दिन और स्ट्रांग होती चली जा रही है और ऑपोजिशन वीक हो रहा है, उसके हर लीडर
मैं आपको ये बताऊं, मैं उनमें से नहीं हूं, उन लीडरों में
खिसकते चले जा रहे हैं। सेंटर में क्या यहाँ पर आप दिल्ली में एनडीए के पार्ट हो सकते हैं?
मैं उन लीडरों में से नहीं हूं जो वक्त के साथ बदल जाते हैं। वो इंसान ही क्या है जो अपने आप को यूं और यूं बदलता रहे, गिरगिट की तरह बदलता रहे। Farooq Abdullah उनमें से नहीं है।
आपको लगता है कि एनडीए जो है वो पॉलिटिकली बहुत ज़्यादा सैवी है आज की डेट में ऑपोजिशन से,
है इसमें कोई इसमें कोई झूठ नहीं है, है?
उसके मुकाबले? और इसके लिए आपको उनके लीडर्स को दाद देनी पड़ेगी।
हाँ, क्यों नहीं देनी पड़ेगी?
आप लोग कहाँ ऑपोजिशन फेल कहाँ कर जा रहा है?
वो वो सेटल्ड हैं। देखिए, आप देखिए ना, देखिए अपोजिशन ने गलती की जब गोवा उनके हाथ में था, फैसला नहीं कर सके, खो दिया गोवा। मणिपुर उनके हाथ में था, डिसीजन लेने में वक्त लगा, चला गया। मोदी जी में एक बात तो है कि डिसीजन लेते हैं, सेटल डिसीजन लेते हैं, भाड़ में जाए बाकी सब कुछ।
तो डिसाइसिव है ना मोदी जी।
कौन कहता है नहीं?
तो मोदी जी अगर डिसाइसिव है तो आप कश्मीर में अगर मोदी जी डिसीजन लेकर के कुछ कर रहे हैं तो आप,
मैं कहाँ मैं कहाँ कहता हूँ कि मैं अपोज कर रहा हूँ? मैंने तो कोई अपोज नहीं किया। इन्होंने उनको गिरफ्तार किया, उनको दिल्ली लाया, उनके इन्वेस्टिगेशन हो रही है, दूसरे लीडरों को भी दिल्ली लाएंगे, उनका इन्वेस्टिगेशन होगा। मैं तो उसके खिलाफ नहीं हूँ।
ये बहुत अच्छा खद, अच्छा कदम है।
मैं समझता हूँ बहुत अच्छी बात है, हम लोग थोड़ा सा आराम तो करेंगे घर में।
लेकिन कश्मीर आज की डेट में कहीं ना कहीं देश से कटा हुआ है।
है कटा हुआ, क्योंकि दिल नहीं मिला रहे हैं।
आप हम सबको आतंकवादी समझते हैं, आप सबको हमको पाकिस्तानी समझते हैं, एक प्रोपेगेंडा खड़ा कर रखा है। आज हम देशद्रोही हैं। अफसोस मुझे इस मुल्क पे आता है और इन लोगों पे आता है जो ये बातें फैला रहे हैं और नफरतें पैदा कर रहे हैं।
आपके तो इतने अच्छे मोदी जी से ताल्लुकात हैं, आप उनसे बात कर सकते हैं,
मैंने बात भी की है, ये नहीं कि मैं बात नहीं करता हूँ, मैं ढोल बजाने वालों में से नहीं हूँ।
लेकिन क्या आपकी बातों को तवज्जो नहीं दिया जा रहा है कि वहां पर अमन शांति?
नहीं नहीं, ऐसी बात नहीं है। कई चीज़ों पर तवज्जो दी जा रही है, कई चीज़ों पे और देखना पड़ेगा इनको। उनके भी तो अपनी मजबूरियां हैं, उसकी जमात की मजबूरियां हैं, सारी चीज़ों की मजबूरियां हैं।
महबूबा की क्या मजबूरी है?
महबूबा की मजबूरी है कि कुर्सी कहीं चली ना जाए, बस उसकी और कोई मजबूरी नहीं।
डॉक्टर Farooq Abdullah, हमसे बात करने के लिए आपका बहुत शुक्रिया। तो ये थे Aamne Samne में डॉक्टर Farooq Abdullah. मैं Anurradha Prasad किसी और पर्सनालिटी के साथ आपसे मिलती हूँ, तब तक के लिए नमस्कार।